हाय एवरीवन, आज हम पढ़ेंगे उपनिवेशवादियों के विचार और योगदान का पार्ट टू। पार्ट वन आप पढ़ चुके हैं। यूरोपवासियों में कई भारतीय विद्या को बहुत तरजीह भी देते थे। इसी तरह एक जर्मनी के सपूत एफ मैक्स मूलर ने भारतीय विद्या को बढ़ावा दिया। एफ मैक्स मूलर ने काफ़ी अनुवाद करने में योगदान दिया। भारत में ब्रिटिश साम्राज्य को मजबूत करने के लिए मैक्स मूलर के संपादकत्व में प्राचीन धर्म ग्रंथों का अनुवाद किया गया। ये अनुवाद sacred books of the east series में कुल मिलाकर 50 खंडों में हैं, जिनमें कई खंडों के अनेक भाग भी हैं, प्रकाशित हुए। इसमें ईरानी और चीनी कल्चर की भी कई सारी पुस्तकें हैं, लेकिन मुख्यतः भारत की पाई जाती है, क्योंकि भारत एक बहुत ही प्रमुख उपनिवेश था ब्रिटिश साम्राज्य का। और ब्रिटिश साम्राज्य को मजबूत करने के लिए ईसाई मिशनरियों ने भी इस अनुवाद कार्य को बढ़ावा दिया और ज़रूरी समझा, क्योंकि अठारह की क्रांति के बाद ब्रिटिश समझ चुके थे कि भारतीय कल्चर को समझना और इसके बारे में लिखना और पढ़ना पढ़ाना काफ़ी ज़रूरी है। Vincent Arthur Smith Vincent Arthur Smith एक इतिहास में वो व्यक्ति हुए जिन्होंने एक पुस्तक लिखी प्राचीन इतिहास को लेकर भारत के। विसेंट आर्थर स्मिथ जो कि अठारह से 1920 की लाइफ थी उसकी, एक पुस्तक लिखी अर्ली हिस्ट्री ऑफ इंडिया जो कि 1904 में प्रकाशित हुई। यह प्राचीन भारत का पहला सुव्यवस्थित इतिहास था। यह पुस्तक लगभग 50 वर्षों तक पाठ्य पुस्तक का काम देती रही और आज भी कुछ विद्वान इसका उपयोग करते हैं। इनकी पुस्तक के एक तिहाई हिस्से में सिकंदर का आक्रमण है और इनकी पुस्तक में उन्होंने यह भी बताया है कि ब्रिटिश शासन आने से पहले भारत में लगभग एक रूप तानाशाही चलती थी और उनमें राष्ट्रवाद नाम की कोई चीज़ नहीं थी। स्मिथ एक साम्राज्यवादी सोच के व्यक्ति थे, इसलिए जो भी उन्होंने लिखा या यो जो भी उनकी पुस्तक में दिया गया था वो इस तरह से दिया गया था कि भारत हमेशा एक तानाशाही के अंदर रहा है, भारत के लोग कभी भी स्वतंत्रता में नहीं रहे हैं, इसलिए भारत में ब्रिटिश साम्राज्य का होना जरूरी है ताकि स्वतंत्र कैसे रहा जा सकता है हम उनको सिखा सकें। इसलिए ब्रिटिश साम्राज्य का भारत में होना बहुत ही ज़रूरी है। स्मिथ एक साम्राज्यवादी सोच के व्यक्ति थे, उन्होंने जो भी लिखा इस तरह से लिखा कि भारत को हम नीचा दिखा सकें। आज के सेशन में इतना ही। आगे वाले सेशन में हम पढ़ेंगे कि भारत में राष्ट्रवाद भी पाया जाता था, उसको स्मिथ ने नहीं दिखाया है। उनको दिखाने के लिए और पुस्तकें भी लिखी गई है जो भारत के कल्चर को एक अच्छा मानते हैं, जो कि मानते हैं कि भारत में राष्ट्रवाद था, भारत के लोग स्वाधीनता में रहे हैं, भारत में हमेशा तानाशाही नहीं रही है, भारत का कल्चर बाकी कल्चर के समान है या उनके ऊपर है, ये भी दिखाया गया है बाकी पुस्तकों में। उन पुस्तकों के राइटर कौन हैं और कैसा राष्ट्रवाद यहाँ पर पाया जाता था, इस, इसको हम पढ़ेंगे अगले सेशन में। धन्यवाद।